इसलाम अलेकुम दोस्तों जनाप जिन्दगी की भागदोर में मुकाई नहीं मिला वक्त नहीं मिला के में कोई वीडियो बनाती तो अब थोड़ा सा वक्त मिला तो मैने घी पीजा बनाया था बच्चों ठीस्ट का डाला है, एक साशे इंस्टेट अडाला है, खमीर का एक टीस्पून नमक डाला है, दो टीस्पून चीनी के डाले हैं, और जर्नाब ये 5 टीस्पून में ने ऑईल के डाले, आप थोड़ा सा और भी ले सकते हैं, ये अपशनल है, इसको ज़ूररी नहीं करते हैं, इसके बगएर भी बहुत अच्छे डोते यार हो जाती है नॉर्मल पानी से मैंने इसको नरम सी एक डो बना ली है आप इसको दूद के साथ भी गून सकते हैं और इसके दर मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं लेकिन इस तरीके से भी बड़ा अच्छा बन जाते हैं तो जरा मैं इसको गूने यह बिल्कुल सही रहता है ठीक है आपको परिशानी नहीं होती किसी किसी थोड़ा सा ओल लगा लगा के इसको गून ले और अच्छी तरह से गूनने के बाद तकरीबन दस से बारा मिनट गूनने के बाद आप इसको रेस्ट के लिए रखते हैं तकरीबन एक गूंटे में भी यह राइस हो जाता है देर दो गूंटे में तो और बहुत अच्छा हो जाता है लेकिन मेरे बचोंने खाना नहीं खाया था इसके शौक में के पीजा बन रहा है हम तो पीजा ही खाएंगे डारेक्ट तो जनाब मैंने यह आदे घंटे में ही इसको निकाल करें पहले एर निकाले इसकी और फिर भूणला जाए में अब यह रेडि है इसा बनाने के लिए तो जनाब एक रेगुलर पीजा पेहन पे मैंने ओयल लगा दिया है चिकना कर लिया है मैंने यह तीन पीजा बनाया है तो तीन ट्रे मेंने ऑईली कर लिए तीन के इसाब से कर लेएं और स्यी चोटाई शाइज के भी बना सकते हैं और पैन पीजा भी बना सकते हैं यह बने रेगुलर साइज के बना जाना जनाब आप‌ इसको थोड़ा थोड़ा सा सूखा मेदा डालके और इसको बेलें। आप इसको डार को डाय पैन में रखके ze दबा दबा के भी पैन के साइज कर सकते पायरों, जेकिमी पर निद महाव बड़ा चाहिये था क्याकि मैंने इसके किनारों पर दीजाइन बनाने धी गोशिश करी थी। किल देने थो दटमाला रिए हना जो कि कि किणार ही के छ नियुकर के ज्टम कर दिरी के जहएफ मोझे के दुटो करो है। के तो मैं न हुझा बीजाऊक भी और को करिया तू चेढ़ इसके किनारों को मैंने forskी काट लिया है किनार से कहित के डो को मैंने स्ट्रिप में काड लिया है और चल्दी-चल्दी मैंने इसको फॉल्ड किया मतलब कि रोस में स्ट्रिप्स को कि रोस में कर दी गई और एक डिजाइन बनता गया जनाब बचे बहुत खुश होते हैं जब कोई नहीं चीज़ देखते ना उनके एक्सपरेशन देखने में बहुत मज़ा आता है जनाब यह हमारा जीटो तयार हो गई है ओ सुरी फीजा का कर्ष्ट तयार हो गया है अब इसके उपर पीजा सोस पहला दें ठीक है मैंने तो अखिर यह चिली गार्लिक सोस डाला है उसके अंदर भी थोड़ी सी क्या कितना इसको कुटी भी मिर्चें डाल के इसको तयार किया था और इसको फिला दिया इस पहर आप छोटे बच्चों के लिए बना रहे ना तो खाली केचब भी लगा सकते और जाना या हमोगे चिकन के चंस डाल दिये हैं ठीक है इसको मैंने और वी जब हो सीधो चिली सोोस सोया सो में चिली है मैं सोठी têmARD कि इसको मैंने बिलेक पेपर और और औरी गानो इस कर दिया है ठीक है औरि अरिगे आसे बड़ा चा टेस्ट ह बिल्कुल दिमाग जाना गायब उचाता है। गायब दिमाग प्रुफेसर बन जाती है। जनाब इस पीजा चीज मेंने इसके डाल दिये। और इस पीजा चीज के ओपर मैंने तोड़ा से पप्लीका स्प्रिंटल कर दिया है। एक अंडे में कलर मिला दिया है जर्दे का और इसके किनारों पर लगा दिया है। यह रेड़ी है अवन में जाने के लिए। जनाब 200 सिंटीक्रेट पे मैंने अवन को गरम पल लिया था प्रिहेट कल लिया और 20 मिनट के लिए इसको रखाता है। मैंने तो खर मेरा तो अवन बढ़ा है तो मैंने तीनों पीजा एक साथ रख दिये थे। एक साथ ते यहां रो गए थे 20 मिनट में। एक साथ बनने से होता है कि सब को गरम-गरम पीस मिल जाता है। यह दूसरा वाला पीसे को मैंने काटे से जो है डिसमों दबा दबा के डिजाइन बना लिया गा। यह जनाब भी इसमिनका हमारा तयात खाने के लिए तो जनाब चैनल को सब्सक्राइब परना नहीं बूलेगा। और दूसरा में याद रखिएगा। मिलती हैं अगले अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अलाह आफिस। इंजॉई करें। बनाएगा जरूर बहुत मज़ा आता है पीजा बनाने में। इसको आप पतीले में भी बना सकती मैंने पिले बनाया था। अलाह आफिस।